नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव के जीवन पर बन रही फिल्म मैं मुलायम सिंह यादव का ट्रेलर रिलीज हो गया है। हाल ही में इस फिल्म का पोस्टर रिलीज किया गया था। यह फिल्म 2 अक्टूबर को रिलीज होगी। बता दें कि फिल्म मैं मुलायम सिंह यादव में अमित सेठी, मिमोह चक्रवर्ती, गोविंद नामदेव, मुकेश तिवारी, जरीना वहाब और सुप्रिया कार्निक नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन शुभेंदु राज घोष ने किया है। गौरतलब है कि समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव देश के उन चुनिंदा नेताओं में से हैं जिन्होंने करीब 6 दशक से देश की राजनीति को न सिर्फ जिया है बल्कि उस पर अपनी धरती पुत्र छवि का ठप्पा भी लगाया है। 80 वर्ष पूरे कर चुके मुलायम सिंह यादव करीब 59 वर्ष से राजनीतिक जीवन में सक्रिय हैं। 1960 में राजनीतिक जीवन की शुरुआत करने वाले मुलायम सिंह यादव देश के उन चुनिंदा नेताओं में से एक हैं जो अपने राजनीतिक जीवन में किंग मेकर से लेकर किंग तक की भूमिका में रहे हैं। चाहे वह केंद्र की सत्ता हो या उत्तर प्रदेश की, हर जगह मुलायम ने अपना लोहा मनवाया। 22 नवंबर सन 1939 को मुलायम सिंह एक साधारण परिवार में जन्मे। उन्होंने अपने शैक्षणिक जीवन में BA, BT और राजनीति शास्त्र में MA की डिग्री हासिल की। उनकी पूरी पढ़ाई KK college Etawah, AK college Shikohabad और BR college Agra university से पूरी हुई। मालती देवी से शादी के बाद 1973 में मुलायम सिंह के घर उनके बेटे अखिलेश यादव ने जन्म लिया, लेकिन तब तक वह राजनीति की दुनिया में अपने कदम जोरदार तरीके से जमा चुके थे। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के जमाने में 1960 में मुलायम सिंह यादव ने राजनीति की शुरुआत की थी और 1967 के चुनाव में वे पहली बार विधायक बन चुके थे। तो दोस्तों, ऐसी ही खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पर आ जाए।